Hello everyone, welcome to health classes. आज की वीडियो यदि आपने पूरी देख ली तो आपके लाखों का खर्चा बचने वाला है। कैसे बचने वाला है? क्योंकि ये वो दस नियम ऐसे हैं जो कि दिन प्रतिदिन हम लोग सुबह से शाम तक करते हैं इन क्रियाओं को किसी प्रकार से, लेकिन जो जिस तरीके से मैं बताऊंगा यदि आप वैसे करोगे तो आप निरोगी रहोगे, आपका लाखों का खर्चा बचेगा। कैसे बचेगा? क्योंकि इन्हीं सारी क्रियाओं से यही हमारी जो आदतें हैं इन्हीं को यदि हम सही कर लें तो आप बीमार कम होगे, निरोगी रहोगे, और निरोगी रहोगे तब आपकी मेंटल हेल्थ, फिजिकल हेल्थ सही रहेगी, आपके पैसे दवाइयों पर खर्चे नहीं होंगे, बाकी चीज़ों पर खर्च नहीं होंगे। तो जान लेते हैं एक एक करके वो कौन से नियम है, और यदि आपको सही लगे, यदि आपने पांच नियम भी फॉलो कर लिए तो आपको बहुत ज़्यादा फायदे मिलने वाले हैं। और यदि आप किसी का भला चाहते हो कि आपका पड़ोसी, रिश्तेदार, मित्र वो भी स्वस्थ रहे, तो उसके साथ इस वीडियो को जरूर साझा कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला जो नियम है जो कि बहुत जरूरी है, जब भी आप फल खाते हैं तो वैसे तो फल कभी भी दोपहर के बाद या रात को नहीं खाने चाहिए, लेकिन होता क्या है, कई बार हम शादी पार्टी में गए तो वहां पर फ्रूट सैलेड मिलती है, तब हम रात में खा लेते हैं, जो कि बहुत गलत है। उसके बाद जब भी आप फल खाएं दोपहर के पहले खाएं, लेकिन उनको अच्छे से वॉश करके खाएं और फलों का जूस ना पिएं, क्योंकि जब फलों का जूस बनता है तो उसका जो फाइबर होता है वो उससे अलग हो जाता है, प्लस उसमें आपको अलग से मीठा भी ऐड करते हो। भले ही आप कहीं मार्केट में ठेले पर जूस पी रहे हो तो आपको पता है उसमें शक्कर डालेंगे अलग से, नमक भी डाल देंगे। तो यदि ये चीज़ें आप ऐड करोगे फलों के रस के अंदर तो उसकी क्वालिटी बिल्कुल खत्म हो जाती है, फिफ्टी परसेंट क्वालिटी भी नहीं रहती है। तो फलों को रो फॉर्म में जैसे हैं अच्छे से साफ करके वैसे ही खाइए, दोपहर के बाद और रात में कभी भी ना खाइए। ये नियम जरूर अपनाना है। इसी के साथ मट्ठा, ज़्यादा खट्टी चीज़ें और ज़्यादा तली हुई चीज़ें कभी भी शाम से बाद नहीं खानी चाहिए, यानी कि रात को डिनर में इस प्रकार की चीज़ें आपको नहीं खानी है। अगला नियम क्या है, कोई भी ऐसी चीज़ जो कि घी या तेल में बनी हुई है, मान लीजिए फ्राइड है या फिर ज़्यादा घी का उपयोग किया गया है उसके अंदर, तो उसके बाद कम से कम एक डेढ़ घंटे बाद तक आपको पानी नहीं पीना है। मान लीजिए कोई ऐसा खाना खाया है आपने जो कि बहुत ज़्यादा तला हुआ था, फ्राइड था, भले ही वो तेल में हो या घी में हो या कुछ और इस तरह के स्नैक्स आपने लिए हैं, उसके बाद कम से कम एक डेढ़ घंटे का आपको गैप रखना है पानी पीने में और इसमें खाने में। और बहुत लोग मानते हैं कि खाना खाने के बाद टहलना चाहिए, हजार कदम टहलना चाहिए या इतना टहलना चाहिए, लेकिन यदि आप टहलते हो बहुत ही आराम से, जैसा कि आप बहुत ही आराम से वॉक कर रहे हो, तब तो वो उचित है। यदि आप ज़्यादा तेज और ज़्यादा देर तक जो है टहलोगे तो आपके लिए हानिकारक साबित हो सकता है। तो खाना खाने के तुरंत बाद आप पाँच सात मिनट वज्रासन में बैठ सकते हैं, उसके बाद आप हल्का फुल्का वॉक कर सकते हैं, जो कि आपके स्वास्थ्य के लिए, आपके डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा रहेगा। इसी के साथ जो अगला नियम है, यदि आपने खाना खा लिया है तो उसके बाद एकदम से आराम यदि करने चले जाओ, यानी कि लेट जाओ, तो वो भी आपके पेट के लिए, आपके डाइजेशन के लिए, ओवरऑल हेल्थ के लिए ठीक नहीं है। क्यों नहीं है? यदि आप तुरंत लेट जाओगे तो आपको हो सकता है नींद भी आ जाए, आप ले डाउन पोजीशन में हो जाओगे तो आपका खाना जो है वो रिफ्लेक्स हो सकता है, वापस आपको बैक भी आ सकता है, एसिड रिफ्लेक्स की समस्या बन सकती है।
और आप यदि सो गए तो आप सो गए हो, लेकिन आपका पेट जो है, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वो काम कर रहा है, वो खाने को पचाने में लगातार लगा हुआ है, जिससे कि आपकी हेल्थ डिसबैलेंस हो जाएगी और इसके दुष्प्रभाव आपको देखने को मिल सकते हैं। तो खाना खाने के कम से कम दो घंटे तक तो बिल्कुल ना सोएं। वैसे तो तीन घंटे का टाइम होता है, लेकिन दो घंटा मिनिमम है कि आप खाना खाने के बाद दो घंटे बाद ही सोएं। अगला नियम है, जैसे कि आपने सुना होगा कि रुका हुआ तो पानी भी सड़ जाता है। इसी प्रकार से सुबह को बहुत से लोग हैं लेट उठते हैं, कई बार वो रात को लेट तक जागते रहते हैं, उसी के बाद वो सोचते हैं कि नींद तो पूरी करनी है पाँच छः घंटे की, तो सुबह को आपने आराम से सात आठ बजे नौ बजे तक उठ रहे हैं। बहुत से लोगों का लाइफ स्टाइल ऐसा होता है। तो जब आप आठ बजे उठोगे तो आपको खुली हवा, जो मॉर्निंग वाला जो सूर्योदय का समय होता है, वो समय आप देख ही नहीं पाओगे और उस खुली हवा में आप टहल भी नहीं पाओगे, रनिंग भी नहीं कर पाओगे, कुछ थोड़ा जो व्यायाम आपको रोज करना चाहिए, योगा या एक्सरसाइज हल्की फुल्की, वो भी नहीं कर पाओगे। और यदि आप ऐसा नहीं करोगे तो यकीन मानिए आपकी एज जैसे ही थर्टी प्लस, थर्टी फाइव या फोर्टी प्लस होगी तो आपको कुछ ऐसी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। इवन मैंने बहुत से लोगों के साथ ऐसा देखा है कि उनके शोल्डर में प्रॉब्लम हो गई, उनके जॉइंट्स में प्रॉब्लम हो गई, कई बार लोगों का फ्रोजन शोल्डर की समस्या हो जाती है। इसी प्रकार के दूसरे जोड़ों में, जॉइंट्स में प्रॉब्लम हो सकती है। कई बार नसों का उनका जो है जो ब्लड फ्लो जो है वो प्रॉपर नहीं रहता है, जिससे कि दर्द की शिकायत बन जाती है। तो आपको सुबह जल्दी उठकर खुली हवा में कम से कम आधा या एक घंटा के लिए हल्का फुल्का व्यायाम करना बहुत जरूरी है। ये आपको मान लीजिए कि आप जो दिन में खाना खाते हो ना, उससे भी ज्यादा जरूरी है ये हैबिट। अगला नियम है, यदि आप कहीं तेज धूप में चलकर आ रहे हो या फिर आपने कोई मेहनत का कार्य किया है, भले ही खेती किसानी का है, कोई और काम है, या फिर सोच गए हो, सोच जाने के बाद आए हो, तो इन सब तीनों क्रियाओं के बाद आपको तुरंत पानी नहीं पीना है। यदि इन क्रियाओं के बाद आप तुरंत पानी पियोगे तो आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ज्यादा हानिकारक होगा। ये आपको नियम ध्यान में रखना है। बहुत से लोग शहद और घी जो है वो यूज करते हैं और कई जगह ऐसा भी होता है कि जो नवजात बच्चे होते हैं उनको शहद और घी मिलाकर दिया जाता है, तो ये बहुत ही खतरनाक विष बन जाता है यदि आप शहद और घी को बराबर बराबर मात्रा में मिलाओगे। एक चम्मच शहद, एक चम्मच घी, ऐसे आपको कभी भी उपयोग नहीं करना है। यदि आपको करना ही पड़े मजबूरी में तो इन दोनों की मात्रा बराबर नहीं होनी चाहिए, ये विष बन जाता है यदि आप इसको बराबर मात्रा में उपयोग करोगे। अगला नियम जो है वो खासकर सर्दियों में लोग जो है इसको अवॉइड करते हैं, बहुत से लोगों को जानकारी नहीं है। यदि आप सर्दियों में ठंड से बचने के लिए सर पर कोई कपड़ा बांधकर या कैप लगाकर या फिर पैरों में मोजे पहनकर सोते हो तो ये बहुत गलत है, आपके स्वास्थ्य पर इसका बहुत बड़ा दुष्प्रभाव पड़ता है। तो सर्दियां आने वाली हैं, आपको सर पर कपड़ा या फिर पैरों में सॉक्स मोजे पहनकर नहीं सोना है। हाँ, चादर से या कोई कपड़ा जो भी लेते हो उससे ढकिए, ऐसा नहीं है कि आपको खुले रखने हैं पैर, लेकिन उन पर प्रॉपर टाइट कपड़ा बांधकर या सॉक्स पहनकर नहीं सोना है। अगला नियम है, खाने पीने की विरोधी चीजों को कभी भी साथ में नहीं लेना चाहिए। साथ में मिलाकर तो बिल्कुल ना लें और साथ में वैसे भी ना खाएं। जैसे कि कटहल के साथ दूध का सेवन हो गया, दूध के साथ दही का सेवन हो गया। अब दूध से ही दही बनता है, लेकिन विरोधी कैसे हो गया? क्योंकि दोनों की क्वालिटी अलग हो गई, दोनों का टेम्परेचर, दोनों की प्रकृति बिल्कुल अलग हो गई है जब दूध से दही बन जाता है। इसी प्रकार से मछली के साथ दूध, अब ये तो बहुत भयंकर बीमारियों को भी जन्म देता है।
तो ये और इसी प्रकार के बहुत से ऐसे फूड कॉम्बिनेशंस जो कि बिल्कुल विरोधी हैं, उनको कभी ना लें, उनका उपयोग ना करें, नहीं तो आप बहुत ज़्यादा गंभीर समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है। अगला और अंतिम नियम जो आज का है, वैसे तो बहुत सारे नियम हैं ऐसे जो कि मैं आपको बता सकता हूं, लेकिन वीडियो लंबा हो जाएगा। लेकिन अंतिम नियम जो है, अधिक टीवी देखना, खासकर आज तो जो डिजिटल टेक वर्ल्ड है उसमें मोबाइल में बच्चे लगे रहते हैं, गेम खेलते रहते हैं, बहुत नज़दीक से आपको पढ़ना, और खासकर यदि आप मोबाइल पर या टैब पर, लैपटॉप पर, डिजिटल स्क्रीन पर पढ़ रहे हो तो बहुत खतरनाक है। इवन यदि आप बुक में, किताब में भी पढ़ रहे हो, कॉपी में पढ़ रहे हो, तो बहुत ज़्यादा नज़दीक से आपको नहीं पढ़ना चाहिए। और गर्मियों में खासकर यदि आप धूप में आपको चलना पड़ रहा है, टहलना पड़ रहा है, तो अपने सर पर एक कपड़ा, कॉटन का कपड़ा जरूर रखें। तो ये कुछ वो ज़रूरी नियम हैं, यदि आप इन 10 नियमों को फॉलो कर लोगे तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमेशा स्वस्थ रहोगे। और जिसमें से कि मेरे जो फेवरेट नियम है वो ये है कि जल्दी उठिए सुबह, व्यायाम जरूर करिए, अपना खाने पीने का पर्टिकुलर टाइम रखिए उसका। एकदम से आपने खाना खाया है, कुछ तली भुनी चीज़ खाई है तो पानी नहीं पीना है, और आपको वज्रासन खाने के बाद करना है। और भी जो नियम मैंने बताए हैं उनको फॉलो कीजिए। आपकी आधी से ज़्यादा बीमारियां यदि आपको अभी शुरुआती फेज में है तो वो ठीक हो जाएंगी। आपको यदि जॉइंट्स में पेन की समस्या है तो वो भी दूर हो जाएंगी। ये छोटे-छोटे नियम, या आप यकीन मानिए यदि आप इनको फॉलो कर लोगे, और यदि आप वीडियो देख रहे हो तो कमेंट करके बताइए कि कौन-कौन से नियम आप फॉलो कर रहे थे या फिर कौन-कौन सी गलतियां अभी तक आप कर रहे थे। यदि किसी और टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।